Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन के हेयर वॉश की वीडियो एंड टावल ड्राइंग की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ आज हम जशन को करवा रहे हैं हेयर वॉश और हेयर वॉश के लिए मैं यहाँ पर आ, मेरा सबसे favourite shampoo Ayur herbal shampoo का यूज़ करूँगी। जशन को हेयर वॉश किए वन वीक हो गया है, तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैं उसकी ब्रेड को ओपन कर रही हूँ क्योंकि उसने जूड़ा किया हुआ है, उसके बालों में ऑयल भी काफ़ी आया हुआ है, ऑयल काफ़ी ज़्यादा लगा है, डस्ट वगैरह से बाल काफ़ी ज़्यादा गंदे हुए हैं, तो मुझे उसे हेयर वॉश करवाना है। सबसे पहले मैं उसके बालों को ओपन कर रही हूँ और बालों में पानी डालूँगी, बालों को वेट करूँगी। और मैं शैम्पू आयुर शैम्पू का यूज़ कर रही हूँ। पिछले दो साल से मैं ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगे हैं। मेरे बच्चों को ये वाला शैम्पू काफ़ी सूट किया है, इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आप फ़र्स्ट टाइम इस शैम्पू का यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये शैम्पू ऐसा लगेगा कि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गए हैं, बट अगर आप रेगुलर इसका यूज़ करेंगे तो आपको इसके बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। मैं दो साल से ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी बॉटल्स हमने इसकी ख़त्म कर दी हैं। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है, केमिकल फ्री शैम्पू है। तो आप देख सकते हैं आयुर हर्बल शैम्पू, आंवला रीठा शिकाकाई से बना हुआ ये वाला शैम्पू है। तो मैं फिर भी इसे डायरेक्ट नहीं यूज़ करती हूँ। आप देख सकते हो इसमें मैंने पानी मिक्स किया है। वैसे आप इसे डायरेक्ट भी स्कैल्प पर यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई इसके इससे कोई भी आपके बालों पर नुकसान नहीं होगा। तो मुझे जशन को दो बार शैम्पू करवाना है क्योंकि उसे वन वीक हो गया है हेयर वॉश करवाए हुए और उसके बाल काफ़ी ज़्यादा गंदे हैं, बालों में ऑयल भी काफ़ी आया हुआ है और डस्ट वगैरह से बाल काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए हैं। तो सबसे पहले मैं शैम्पू करूँगी, मसाज करूँगी और फिर मैं पानी डाल दूँगी। इसके बाद फिर से मैं शैम्पू करूँगी। बालों की आप लेंथ देख सकते हैं कि जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, बाल काफ़ी ज़्यादा उसके आप लेंथ देख सकते हैं। और इसके अलावा ना उसके बाल हैवी भी बहुत हैं, मतलब भारी, बहुत ज़्यादा भारी बाल हैं। तो हेयर वॉश करवाने में काफ़ी ज़्यादा शैम्पू यूज़ हो जाता है, काफ़ी टाइम लगता है उसे हेयर वॉश करने में, इससे ज़्यादा उसके बाल सूखने में टाइम लगता है, ऑयलिंग करने में और।
मतलब ये हेयर वॉश वाला काम तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है उसके लिए, क्योंकि उसकी एज के अकॉर्डिंग उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। तो देखिए शैम्पू करके मैंने पानी डाल दिया है। अभी मैंने अच्छी तरह से ना उसके बालों में मसाज नहीं की है, क्योंकि अभी बालों में ऑयल वगैरह है तो एक बार शैम्पू करने से ऑयल वगैरह सारा निकल गया है। तो अब गाइज़ मैं दोबारा उसके बालों में शैम्पू कर रही हूँ। फिर से मैंने शैम्पू में पानी मिक्स किया है और अब मैं उसके बालों में अच्छी तरह से मसाज करूँगी, लेंथ पर अच्छी तरह से मसाज करूँगी। अगर आपको भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो या फिर डेंड्रफ की प्रॉब्लम है तो आप ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए। मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ही बेनिफिशियल शैम्पू है। मुझे पर्सनली इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इससे आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी कम होगी। बिल्कुल केमिकल फ्री शैम्पू है। इसके जो इंग्रेडिएंट है वो बिल्कुल नेचुरल है। आंवला शिका रिका आंवला शिकाकाई और रीठा बिल्कुल नेचुरल इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। तो देखिए मैं उसके स्कैल्प पर अच्छी तरह से मसाज कर रही हूँ, लेंथ पर अच्छी तरह से शैम्पू लगा रही हूँ ताकि उसके बाल जो हैं वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएं। कम से कम चार या पाँच घंटे लग जाएंगे जशन के बाल अच्छी तरह सूखने में। उसके बाद मैं उसके हेयर ऑयलिंग करूँगी और फिर मैं उसके जूड़ा करूँगी। तो गाइज़ अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपको लाइक करने का कोई भी चार्ज नहीं पे करना पड़ेगा। वीडियो पे जितने व्यूज़ आते हैं उसके अकॉर्डिंग लाइक बहुत ज़्यादा कम आते हैं। तो प्लीज़ गाइज़ आप वीडियो देखते ज़रूर हैं बट लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो देखिए अच्छी तरह से मसाज करने के बाद अब मैं उसके बालों में पानी डाल रही हूँ ताकि सारा शैम्पू अच्छी तरह से निकल जाए। बालों की आप लेंथ देख सकते हैं कि उसकी बालों की लेंथ आगे से और भी ज़्यादा बढ़ गई है। बाल काफ़ी ज़्यादा उसके हैवी हो गए हैं, बिल्कुल उसके डार्क ब्लैक कलर के उसके बाल हैं और करली भी हैं। और जब वो हेयर वॉश ऐसे करता है ना, जब उसके बाल वेट होते हैं तो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाते हैं। गाइज़ अगर आप भी जशन की तरह लंबे बाल पाना चाहते हैं ना, तो आपको भी अपने बालों का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। बालों पर ऑयलिंग टाइम पर करनी पड़ेगी और बालों को कवर करके रखिए, ब्रेड बनाकर रखिए। अब जैसे समर है तो हैवी हेयर ऑयलिंग मत कीजिए, थोड़ा सा ऑयल अपने बालों पर लगाइए और ब्रेड बनाकर रखें। अपने बालों को ज़्यादा ड्राई ना रखें और किसी भी हीटिंग टूल्स का यूज़ ना करें। नेचुरली अपने बालों को सूखने दें, बालों को ज़्यादा स्ट्रेट ना करें, बालों को ज़्यादा करली ना करें। शैम्पू, कंडीशनर, ऑयल, सीरम ये सभी चीज़ों का यूज़ करें और अच्छी अच्छे प्रोडक्ट यूज़ करें जो केमिकल फ्री हों, जिनका आपके बालों पर कोई भी नुकसान ना हो। अगर ये सारी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी और आपके बाल भी जशन की तरह स्ट्रॉन्ग, हेल्दी हो सकते हैं। आपके बाल भी इतने सुंदर बन सकते हैं।
तो देखिए गाइस, जशन को मैंने हेयर वॉश करवा दिया है। अच्छी तरह से बालों में मैंने पानी डाल दिया है ताकि जितना भी शैम्पू है वो सारा निकल जाए। और हेयर वॉश करवाने के बाद मैं कुछ इस तरह से उसके बन बना रही हूँ। इसके बाद मुझे टावल ड्राइंग करनी है। तो देखिए कुछ इस तरीके से मैं जशन को हेयर वॉश करवाती हूँ और आंवला शैम्पू का मैं यूज़ करती हूँ काफ़ी टाइम से, मुझे ये शैम्पू बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो गाइज़ अब मुझे टावल ड्राइंग करनी है। आप देख सकते हैं जशन ने अपने बालों में इस तरह से टावल बांधा हुआ है। वैसे हमें ज़्यादा टावल ड्राइंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि ना इससे बाल हमारे वीक होते हैं। जैसे आप टावल की हेल्प से ना बालों को अच्छी तरह से पूंछ लीजिए और फिर बालों को नेचुरली सूखने दीजिए। तो आप जशन के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि जशन के बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा है और हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है। जब हम उसके ऑयलिंग करते हैं या फिर टेंगल्स रिमूव करते हैं तो उसके बिल्कुल भी बाल नहीं झड़ते हैं, बाल नहीं टूटते हैं क्योंकि उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से मैं उसके टावल ड्राइंग कर रही हूँ, बहुत कम मैं उसके टावल ड्राइंग करती हूँ। अब तीन से चार घंटे लग जाएँगे जशन के बालों को सूखने में। बाल आप देख सकते हैं कि उसके बाल वेट हेयर तो उसके इतने सुंदर लगते हैं ना, और जब बाल उसके सूख जाते हैं ना तब उसके बाल बिल्कुल उसके करली हो जाते हैं, तब उसके बाल और भी ज़्यादा सुंदर लगते हैं। तो आप देख सकते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये हेयर वॉश और टावल ड्राइंग की वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और होप गाइज़ आपने अभी तक वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.